नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजदीप सजवान और आज हम बात करेंगे साउथ की सबसे बेहतरीन मल्टी स्टारर फिल्म Vedam यानी आखिरी फैसला के बजट, बॉक्स ऑफिस कलेक्शन और फिल्म से जुड़े हुए कुछ अनसुने फैक्ट्स के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए और भी ऐसी वीडियो ला सकूँ। दोस्तों, Vedam यानी आखिरी फैसला एक तेलुगु भाषा में बनी एक एथोलॉजी एक्शन ड्रामा फिल्म थी जो कि 4 जून 2010 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। और इस फिल्म में हमें मुख्य भूमिका में नजर आए थे अल्लू अर्जुन, अनुष्का शेट्टी, मनोज मांचू, मनोज बाजपेयी, श्रीनिया, दीक्षा सेठ, ब्रह्मानंदम, पोशानी कृष्णा मुरली, रघु बाबू, रवि प्रकाश और सत्यम राजेश। इस फिल्म के डायरेक्टर थे क्रिस, जो कि मणिकर्णिका, एनटीआर कथानायकदू, गौतमीपुत्र सातकर्णी और गब्बर जैसी कई फिल्में बना चुके हैं। वहीं प्रोड्यूसर की बात करें तो इस फिल्म के प्रोड्यूसर थे सोबू परगालियू और प्रसाद देवनी। इस फिल्म की कहानी लिखी थी खुद डायरेक्टर क्रिस ने और फिल्म में म्यूजिक दिया था एम एम कीरावानी ने। वहीं फिल्म के बजट की बात करें तो फिल्म का कुल बजट 15 करोड़ था और उसने बॉक्स ऑफिस पर 25 करोड़ से ज़्यादा की कमाई की थी और ये एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। इसके अलावा आईएमडीबी पर इसे 10 में से 8.1 की बेहतरीन रेटिंग मिली हुई है। वहीं फिल्म के गानों की बात करें तो इस फिल्म में टोटल 12 गाने थे और सभी के सभी गाने सुपरहिट साबित हुए थे। और फिल्म की कहानी की बात करें तो इस फिल्म की कहानी काफ़ी बेहतरीन थी। इसमें पांच अलग-अलग लोगों के जीवन के समस्याओं के बारे में दिखाया गया था कि किस प्रकार उनके हालात उनकी पूरी ज़िंदगी बदल देते हैं। फिल्म के पहले सीन में विवेक चक्रवर्ती नाम के एक रॉकस्टार को दिखाया गया था जो कि एक आर्मी फैमिली से बिलोंग करता था और उसके परिवार के सभी सदस्य आर्मी में थे, इसलिए उसकी मां चाहती थी कि वह भी एक आर्मी ऑफिसर बने, लेकिन वह सिर्फ एक रॉकस्टार बनना चाहता था। एक बार उसे हैदराबाद के एक म्यूजिक कंसर्ट में जाना था, लेकिन वह लेट हो जाता है। उसके बाद वह कार से वहां पहुंचने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी कार रास्ते में ही खराब हो जाती है और वहां पर कुछ लोग उस पर हमला कर देते हैं और उसके बाद एक ड्राइवर उसे बचाता है और हैदराबाद तक लेकर जाता है। वह वहां पर एक महिला को देखता है जिसका एक्सीडेंट हो गया था और उसके बाद वह उसे हॉस्पिटल लेकर जाता है। फिल्म की दूसरे सीन में सरोजा नाम की एक सेक्स वर्कर को दिखाया गया था जो कि रट्टम्मा के लिए काम करती थी, लेकिन वह वहां से अपनी दोस्त कपूरम के साथ हैदराबाद भाग जाती है और वहां पर सरोजा को हैदराबाद पुलिस गिरफ्तार कर लेती है और बाद में उसकी दोस्त सरोजा उसे बचाती है। तभी एक बार उनका किसी के साथ झगड़ा हो जाता है जिसमें सरोजा की सहेली कपूरम घायल हो जाती है और उसके बाद वह उसे अस्पताल लेकर जाती है। तीसरे सीन में एक रामलू नाम के एक गरीब आदमी को दिखाया गया था जिसके पोते को साहूकार ने पकड़ रखा था और उसे छुड़ाने के लिए वह पैसे मांग रहा था।
और उसके बाद उन्हें शहर के एक ऐसे एजेंट के बारे में पता चलता है जिसे किडनी की ज़रूरत थी, तो उसे वे अपनी किडनी बेच देते हैं। उन्हें जो पैसा मिलता है उसे राजू नाम का एक चोर चुरा लेता है, लेकिन बाद में उनकी हालात को देखकर वह पैसे वापस दे देता है। और चौथे सीन में कुरैशी नाम के एक मुसलमान को दिखाया गया था जिसे पुलिस आतंकवादी होने के शक पर गिरफ्तार कर लेती है। और पांचवें सीन में राजू नाम के एक केबल वाले को दिखाया गया था जो कि पैसों के लिए एक अमीर लड़की को फंसाता है। तो दोस्तों इस प्रकार इस फिल्म की कहानी लिखी गई थी। अब बात करते हैं इस फिल्म से जुड़े हुए कुछ अनसुने फैक्ट्स के बारे में। फैक्ट नंबर एक, दोस्तों इस फिल्म को बनाने का आइडिया डायरेक्टर क्रिस के मन में तब आया था जब उन्होंने सपने में एक बूढ़े आदमी को एक बच्चे के साथ चलते हुए देखा और उसके बाद उन्होंने इसके बारे में अपने दोस्तों को बताया। इसी दौरान उन्होंने एक म्यूजिक ग्रुप को देखा तो उनके मन में एक और कहानी आई और उसके बाद उन्होंने फिल्म के और भी कैरेक्टर्स पर कहानी लिखी और बाद में उन्होंने अपने दोस्तों के साथ मिलकर इस फिल्म की पूरी स्क्रिप्ट तैयार की। फैक्ट नंबर दो, दोस्तों इस फिल्म के एंड के सीन में आतंकवादियों द्वारा हॉस्पिटल में घुसना और वहां के लोगों को बंधक बनाना, ये सब कुछ मुंबई में हुई घटना छब्बीस ग्यारह से इंस्पायर थी। फैक्ट नंबर तीन, दोस्तों इस फिल्म के डायरेक्टर क्रिस ने एक इंटरव्यू में बताया था कि इस फिल्म का बजट काफ़ी कम था और जब उन्होंने ये रोल अल्लू अर्जुन, अनुष्का शेट्टी और मनोज मांचू को ऑफर किया था तो उन्हें ये यकीन नहीं था तो उन्हें ये यकीन नहीं था कि वह इस रोल को एक्सेप्ट करेंगे। लेकिन जब उन्होंने ये रोल एक्सेप्ट कर लिया तो उन्होंने उसी वक्त तो उन्हें उसी वक्त पता चल गया था कि ये फिल्म हिट हो जाएगी। फैक्ट नंबर चार, दोस्तों इस फिल्म में अनुष्का शेट्टी की एक्टिंग की सबने तारीफ की थी। इस फिल्म में उन्होंने सरोजा नाम की एक लड़की का किरदार निभाया था जो कि एक सेक्स वर्कर थी, लेकिन इस फिल्म के बाद एक लड़की ने बताया कि उनके साथ भी ऐसा ही हुआ था जो फिल्म में दिखाया गया था। फैक्ट नंबर पाँच, दोस्तों इस फिल्म में एक ऐसा सीन था जो लोगों की धार्मिक भावनाओं को आहत कर रहा था, जिस कारण बाद में इस सीन को हटा दिया गया था। फैक्ट नंबर छः, दोस्तों इस फिल्म के हिट हो जाने के बाद डायरेक्टर क्रिस ने इसका तमिल में वानम नाम से रीमेक बनाया था। फैक्ट नंबर सात, दोस्तों इस फिल्म के डायरेक्टर क्रिस ने भी इस फिल्म में छोटा सा किरदार निभाया था। इस फिल्म में वे साधु के रूप में नजर आए थे। फैक्ट नंबर आठ, तो दोस्तों अब बात करते हैं अवार्ड्स के बारे में। इस फिल्म को काफ़ी सारे अवार्ड्स मिले थे, जैसे बेस्ट फीचर फिल्म का नंदी अवार्ड, बेस्ट डायरेक्टर का फिल्मफेयर अवार्ड, बेस्ट एक्टर का अवार्ड अल्लू अर्जुन को और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड अनुष्का शेट्टी को। तो दोस्तों ये थे इस फिल्म से जुड़े हुए कुछ अनसुने फैक्ट्स। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए ताकि मैं आपके लिए और भी ऐसी वीडियो।